बहुत के सभी पहलों पर अनुसंदान के लिए ICARCIRB की स्थापना 1985 में हुई थे इस वर्ष NASF Funded Buffalo Cloning Project के अंतरगत विशुस्तरिये दो अद्बुच सफलताएं इस संस्थान को मिली है पहली उत्तम नसल के जोटे M29 के साथ क्लोन पैदा करना तथा 2015 में पैदा गिये गई क्लोन, बुल, हिशार गोरो को री क्लोन करना इसके साथ साथ हिशार गोरो की 10,000 सीमन डोजिज तथा 25 बच्चे भी पैदा किये जा सके हैं तथा SME's Buffalo Cloning की 3,000 सीमन डोजिज भी फ्रीज की गई हैं अब क्लोनिंग तकनीक देश में जोटों की कमी पूरा करने के लिए एक विकल्प के रूप में तैयार है जैसे हमारे इस संस्तान की बहुत सारी अचीवमेंट पास्ट में रही हैं पिछले साल हमने एक बहुत बड़ी अचीवमेंट जो इस देश के वहसों के उत्थान के लिए एक बहुत ही मील का फत्तर साबित होगी उसके लिए हम मानिय मंतरी मौदे से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो इसके बारे में अनौंस करें झाल